और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पे लाल बटन है, सब्सक्राइब का बटन है, और हम अच्छे अच्छे वीडियोस आप लोगों को बनाते रहते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे आप जाके हमारे चैनल पे वीडियोस पे बहुत सारे वीडियोस हम लोगों ने बनाए हैं और अच्छी अच्छी कंपनीज़ के बारे में एनालिसिस की हुई है। तो आइए चलते हैं आगे की ओर बढ़ते हैं। आज का जो हमारा स्टॉक है उसका नाम है EXIDE INDUSTRIES लिमिटेड और आज है चौदह मार्च, एक बच्चे एक बज चुके हैं। आज का भाव है दो सौ अट्ठाईस रुपये तीस पैसे और यहाँ पे दो पर टू पॉइंट वन फाइव की डाउन साइड है और इसका फिफ्टी टू वीक लो था एक सौ चौरानवे रुपये और हाई बनाया था तीन सौ चार रुपये, जो कि हाई से तो अभी काफ़ी नीचे है ये स्टॉक। और चलिए हम बात, पहले हम दो चीज़ें आपको बता दें कि EXIDE INDUSTRIES के बारे में आज हम क्यों बात कर रहे हैं, क्योंकि ये सेक्टर मुझे बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है। मार्केट में भी आपने बहुत सारी खबर सुनी होगी और जो हमारी भारत सरकार गवर्नमेंट है वो चाह रही है कि आगे आने वाले समय में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स शुरू हों, जैसे कार्स, बाइक्स और बसेस एक्सेट्रा। तो जब ये क्रांति आ जाएगी तो ये battery सेक्टर बहुत भागे, क्योंकि इसकी बहुत सारी डिमांड होगी और battery का जो सेक्टर है उसमें टॉप का जो टॉप की जो कंपनी है EXIDE INDUSTRIES लिमिटेड है, और ये दो प्रोडक्ट बनाती है। <coughs> वेरी सॉरी, एक तो है इंश्योरेंस में, जो कि ये भी बहुत आने वाले समय में बहुत बड़ा सेक्टर होगा इंश्योरेंस कंपनियां, क्योंकि लोग जैसे जैसे धीरे धीरे जागरूक हो जा रहे हैं, अपने आप को इंश्योर्ड करते जा रहे हैं। तो EXIDE INDUSTRIES उसमें भी है और battery सेक्टर में भी है। ये ध्यान दीजिएगा, मैंने जो कहा कि battery सेक्टर में भी है और इंश्योरेंस सेक्टर में भी है। तो एक ही स्टॉक में हमें दो चीज़ें, मतलब सोना और चांदी दोनों मिल रहा है। और मुझे ऐसा उम्मीद है कि जो आज का भाव हमें देखने को मिल रहा है दो सौ अट्ठाईस रुपये, आने वाले कुछ सालों में जब काम शुरू हो जाएगा तेज़ी से, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स रोड पे आ जाएंगी, तो ये स्टॉक आपको पकड़ने पे नहीं मिलेगा। और जिस हिसाब से मैं बुलिश हूँ तो मुझे लगता है कि बीस हज़ार, बीस हज़ार अगर इस, इसके स्टॉक की कीमत भी हो जाए, इसके प्रीमियम हो जाए, तो भी कम होगा, क्योंकि क्रांति आने वाली है, चेंज होने वाला इंडस्ट्री का जो भी पेट्रोलियम के प्रोडक्ट्स, जो कार्स और बाइक्स हैं, बसेस हैं, वो सब बैटरीज चलेंगी। और ये मैं नहीं कह रहा, ये एक्सपर्ट्स कह रहे हैं, आपने न्यूज़ में भी पढ़ा होगा। और कुछ कार्स ट्रायल पे चल भी रही हैं, बाइक्स तो चल ही रही हैं। तो चलिए मोटा मोटी हम इस कंपनी के बारे में जान लेते हैं कि अभी फ़िलहाल ये क्या है। देखिए दस सालों का जो रिटर्न है इस कंपनी का, उसने पाँच सौ पंद्रह परसेंट का दिया है, जो कि बहुत ही अच्छा है। पाँच सालों में नाइन्टी सिक्स परसेंट का थोड़ा सा कम है, तीन सालों में सिक्सटी सेवन परसेंट का नॉट गुड, एक साल में छः परसेंट के करीब, जो कि ठीक नहीं है। ईयर टिल डेट जनवरी से लेकर अभी चौदह परसेंट के नेगेटिव में दिखा रहा है और वन मंथ में दस परसेंट करीब है, जो कि अच्छा है, बाउंस बैक कर रहा है। और वन वीक में दो दशमलव टू फाइव परसेंट की बढ़त है, वन पॉइंट नाइन टू परसेंट की।
तो देखिए यहाँ पे देखिए battery सेक्टर के इंडस्ट्रीज़ है, मार्केट कैप है उन्नीस हज़ार पाँच सौ अट्ठासी करोड़, मिड कैप की कंपनी है, पी है इसका सत्ताईस दशमलव टू सिक्स की, इंडस्ट्री पी है ट्वेंटी फाइव पॉइंट एट फोर की, डिविडेंड यील्ड है one point zero percent, dividend ज़बरदस्त देता है। और डेट इक्विटी है ज़ीरो पॉइंट टू टू की, जो कि डेट काफ़ी कम है, बहुत ही अच्छा माना जाता है अगर एक के नीचे है तो। <clears throat> सॉरी, रिटर्न ऑन इक्विटी है तेरह दशमलव टू फोर परसेंट की और प्राइस टू बुक है थ्री पॉइंट सिक्स वन की। नेट सेल्स में देखिए डाउन साइड है चौबीस सौ छियानवे करोड़ की और नेट प्रॉफिट में एक सौ पचपन करोड़ की भी यहाँ पे नेगेटिव हैं, जो क्वार्टरली रिजल्ट्स दिसंबर 2018 के आए हैं। गुड क्वालिटी कंपनी है as per management risk, growth, capital structure. और इसका देखिए वैल्यूएशन अभी वेरी एक्सपेंसिव पे दिखा रहा है, क्योंकि जिस हिसाब से इसका प्राइस है अर्निंग के हिसाब से इसका यहाँ पे वेरी एक्सपेंसिव दिखा रहा है, लेकिन ये टूटे कभी नहीं। मुझे ऐसा लग रहा है बहुत ज़्यादा सेंसेक्स पे दबाव आया या मार्केट में कोई ऐसी न्यूज़ आई तो भी ज़्यादा ये टूटता नहीं है। और आर ओ सी ई है छब्बीस दशमलव सात चार परसेंट की, आर ओ ई है इसका तेरह दशमलव टू फोर परसेंट की। फाइनेंशियल ट्रेंड फ्लैट है, स्कोर इज टू। और देखिए यहाँ पे नेट सेल्स में डाउन साइड आठ साढ़े आठ परसेंट की डाउन साइड है, नेट प्रॉफिट में बयालीस परसेंट के डाउन साइड है और मार्जिन इन्होंने मेंटेन किया हो, that is very nice thing. और हम कर्जा देख लेते हैं कितना है एग्जैक्टली। इतनी बड़ी कंपनी है, देखिए कर्जा ना के बराबर है। मार्च सत्रह में एक सौ चौरासी करोड़ का था, मार्च अठारह में उनसठ करोड़ का रह गया, जो कि इन्होंने कम किया है और बहुत ही अच्छा किया इन्होंने। प्रमोटर्स की जो शेयर होल्डिंग है वो पैंतालीस छियालीस परसेंट के करीब है और एक भी शेयर यहाँ पे गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड्स की स्कीम ने एक सौ चौंतीस स्कीम्स ने पैसे लगा रखे सोलह दशमलव सिक्स एट परसेंट की और F I Is one sixty seven F I Is ने पैसे लगा रखे ग्यारह दशमलव नाइन एट परसेंट की। और देखिए यहाँ पे एफ I Is भर रहे हैं, इंक्रीज हुई है इनकी होल्डिंग <clears throat> और म्यूचुअल फंड्स ने भी अपनी होल्डिंग इंक्रीज की हुई है जितनी भी स्कीम्स हैं। और इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं आप और हम दस परसेंट के आसपास हैं। Exide Industries Limited manufacturer of the widest range of storage batteries in the world, covering the broadest spectrum of applications. The company's product range industry includes automotive batteries in India. The company markets the products under Exide, SF, Sonic and Standard Furukawa brands and supplies to all car two-wheeler manufacturers. In international market, they sell products under Dynex, Index and Sonic brands. Industrial batteries in India, they sell products under Exide, Index, SF, CEIL and P.
अब देखिए रहेजा राजन हाउस है और 1947 से ये कंपनी काम कर रही है। मिड कैप की कंपनी हम दिखाई चुके हैं। डिविडेंड एक रुपये साठ पैसे पर शेयर का इसने दिया था लास्ट पंद्रह नवंबर 2018 को, और अपनी कंपनी में, अपनी इंडस्ट्री में ये फर्स्ट नंबर की कंपनी है। और देखिए storage battery and allied products 74, मतलब करीब 75% की जो इसकी आमद है ये होती है battery सेक्टर से, और लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस से इसको 25% की आय होती है। तो ये जो दो चीज़ें हैं ये दोनों ही आने वाले समय में ज़बरदस्त चलने वाला है। हर आदमी इंश्योर्ड होना चाहता है, हर आदमी इंश्योर्ड होना चाहता है। तो चलिए दोस्तों, हमने मोटा-मोटी इसके बारे में जान तो लिया, लेकिन अब मैं आपको अपना जो व्यू है वो बताना चाहूँगा कि चलिए हम इसका ईपीएस देख लेते हैं। ईपीएस देखिए अभी है सात दशमलव फाइव फोर का अर्निंग पर शेयर है इसका 2018 का। तो दोस्तों अभी हमने बहुत सारी चीज़ें देखी हैं इसकी, और फेस वैल्यू देख लेते हैं। इसका फेस वैल्यू है, फेस वैल्यू है एक की, डिलीवरेबल है करीब 40% के आसपास की, है ना, और प्राइस टू बुक है 3.57 की, इंडस्ट्री पी है अट्ठाईस दशमलव फोर जीरो की। अब सेंटीमीटर क्या कह रहा है, एक हंड्रेड परसेंट बाई, मतलब सभी लोग कह रहे हैं भैया ख़रीद के रख लो, ख़रीद के रख लो, ख़रीद के रख लो। तो मेरा ऐसा मानना है कि आपके पोर्टफोलियो में, आपके पोर्टफोलियो में भी ये स्टॉक होना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में मैंने आपको बता दिया है और आपको भी लग रहा है, क्योंकि आप भी मार्केट में, इंडिया में, इंडिया की ग्रोथ स्टोरी आपको पता है और गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट जो भी किया वो भी पता है, तो ये सेक्टर ज़बरदस्त चलने वाला है। और लेकिन हाँ, ऐसा शॉर्ट टर्म के लिए नहीं मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। देखिए हमारा लॉन्ग टर्म नज़रिया जो होता है 3 साल, 5 साल, 10 साल, 15 साल तो और अच्छी बात है, 20 साल, 25 साल, 30 साल अगर आपकी एज कम है तो भी ज़बरदस्त है, नहीं कम है तो भी लेने लायक स्टॉक है। जिस एज में भी हैं आप उस एज में भी आप ले सकते हैं और ज़बरदस्त रिटर्न देगा, डिविडेंड देगा, बोनस भी भविष्य में दे सकता है। अभी स्प्लिट हुआ था हाल ही में 10 से 1 के फेस वैल्यू में। तो चलिए दोस्तों, मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, है ना। और अगर आपने चैनल हमारा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching this video.